बिग बॉस के घर में चली Sidharth और Shehnaaz की लंबी लड़ाई, जिसे हम SidnaazFightweek भी कहते हैं, तो उसके मैं पार्ट सेवन तक आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ गाइस। आज मैं शेयर करूँगी पार्ट एट। लेकिन अगर आपने पार्ट सेवन तक नहीं देखा है तो चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में आप ज़रूर देखिएगा। SidnaazFightweek सीरीज़ के नाम से ये प्लेलिस्ट है, इसमें आपको सारे ही पार्ट्स मिल जाएंगे। वैसे तो मैं इस वीडियो के एंड में भी एंड स्क्रीन में प्लेलिस्ट लगा दूंगी गाइस, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। और अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो गाइज़ यहाँ पर Sidharth और Shehnaaz बहुत ज़्यादा इमोशनली हर्ट हो रहे थे, बहुत ज़्यादा तन्हा हो गए थे। पूरे घर में Sidharth और Shehnaaz दोनों ही अपने अपने दिल के साथ लड़ रहे थे। यहाँ दिल और दिमाग के बीच में जंग छिड़ी हुई थी। Sidharth भरोसा करना चाहता था Shehnaaz पर, उसके दिल में सिर्फ और सिर्फ Shehnaaz के लिए प्यार भरा हुआ था, लेकिन दिमाग उन चीज़ों की तरफ जा रहा था जो कि मेकर्स करवाना चाह रहे थे और जो बाहर से आए हुए लोग भी बोल रहे थे, जैसे कि Sidharth डे और पारस का Shehnaaz से इस तरह से बात करना बहुत सारी गलत फहमियाँ Sidharth के दिल में पैदा कर चुका था। और दिल तो दिल, दिमाग दिमाग उन चीज़ों से हर पल लड़ रहा था। बहुत ज़्यादा इमोशनली हर्ट हो रहा था Sidharth यहाँ पर। और Shehnaaz, Shehnaaz भी हर्ट हो रही थी। Shehnaaz इस बात से हर्ट थी कि आरती और Sidharth की जो क्लिप वगैरह दिखाई गई थी वो उन चीज़ों को ले ही नहीं पा रही थी। उसे ऐसा लग रहा था कि ज़रूर कुछ ना कुछ तो घर में ऐसा हो रहा है ना जो बाहर जा रहा है, इसीलिए तो ये एडिटेड पिक्चर्स एंड ऑल, और फिर मायरा की मम्मी का आके इसे बोलना और मेकर्स की चालें, मतलब इन दोनों के बीच में बहुत बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट होती ही जा रही थी। लेकिन Shehnaaz नहीं समझ पा रही थी कि Sidharth किस कश्मकश में है। Shehnaaz नहीं समझ पा रही थी कि Sidharth के दिल और दिमाग में क्या चल रहा है, वो किस बात से हर्ट हो रखा है, उसे नहीं समझ में आ रहा था। Sidharth किस तरह से इमोशनली हर्ट हो रहा है, किस तरह से उसका दिमाग उसके दिल से हर पल लड़ रहा है, ये चीज़ें Shehnaaz नहीं समझ पा रही थी और ख़ुद Sidharth भी इन चीज़ों को पूरी तरीके से नहीं समझ पा रहा था। तो यहाँ पर जब मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो चुकी थी तो यहाँ पर Shehnaaz को लगता है कि वो अकेली हो गई है इस घर में, लेकिन Sidharth के पास तो उसके दोस्त हैं, Sidharth के पास टीम है। Shehnaaz को लगता है Sidharth टीम के साथ है, वो लोग Sidharth के साथ हैं और Shehnaaz यहाँ पर अकेली। बट ऐसा नहीं था, वो टीम Sidharth की सिर्फ और सिर्फ गेम के लिए थी। इमोशनली तो उसे Shehnaaz की ज़रूरत थी। कोई भी उस तरह Sidharth को कंसोल नहीं कर सकता था जैसे Shehnaaz कर सकती थी।
गेम में था Sidharth और इतना ज़्यादा टेंशन का माहौल जब होता था वहाँ पे तो Shehnaaz Sidharth को संभाल लेती थी। इमोशनली सपोर्ट Shehnaaz ही कर सकती थी Sidharth को और ये बात Sidharth भी जानता था बहुत अच्छी तरीके से। इसलिए इमोशनली कई बार Sidharth यहाँ पर हमें टूटता हुआ नज़र आया, अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं करता हुआ नज़र आया। कई बार उसकी लड़ाई हद से गुजरती हुई नज़र आई। Sidharth बहुत ज़्यादा बेचैन हो रहा था और उसका गुस्सा इस समय बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आया। गुस्से में वो कई चीज़ें ऐसी करता हुआ नज़र आया जो वो नहीं करता अगर Shehnaaz उसके साथ होती। तो ये कैसी टीम थी? ये सिर्फ़ और सिर्फ गेम के लिए टीम थी, लेकिन ये बात हमें आगे जाकर और भी क्लियर पता चलेगी। तो वीकेंड के वार पर क्या हुआ था? वीकेंड के वार पर पारस को बहुत कुछ बोला गया था और माहिरा को समझाया गया था। सलमान सर ने ये सब सिर्फ माहिरा के लिए किया था। उसे समझाया था कि पारस बाहर से चीज़ों को क्लोज़ कर कर नहीं आया है, बाहर उसकी गर्लफ्रेंड है और वो घर में भी कनेक्शन बनाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि ये लोग दोस्त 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 एक दूसरे को बोल रहे थे। वो दोस्ती की आड़ में ये लोग क्या कर रहे थे ये तो हम सब देख ही रहे थे। ऑन स्क्रीन ये चीज़ें हो रही थी ऑन कैमरा और बाहर ये चीज़ें आ रही थी, जो कि सलमान खान भी बहुत अच्छी तरीके से देख रहे थे। ऑडियंस समझ रही थी कि ये दोस्ती नहीं है, दोस्ती की आड़ में भाई कुछ और ही चल रहा है। ये पप्पियों वाले फ्रेंड्स, ये चुम्मियों वाले फ्रेंड्स जो सिर्फ यही करते हैं, क्या दोस्त इस तरह से करते हैं? दोस्तों में ये नहीं होता है। ये दोस्त से बहुत ज़्यादा आगे निकल चुकी है चीज़। तो बाहर बैठी आकांक्षा क्यों ना एतराज़ करे, क्यों ना सवाल करे, क्यों ना इनके रिश्ते पर उंगलियां उठाए। तो जब आकांक्षा पुरी ये सब बोलती है और सलमान सर आकर ये सब समझाते हैं तो मायरा और पारस को बड़ा बुरा लगता है। अब वॉशरूम एरिया में यहाँ शेफाली पारस और मायरा से बात कर रही होती है। शेफाली कहती है कि पारस तू बाहर जा, उस लड़की से बात कर, ब्रेकअप नहीं किया है तो फिर ब्रेकअप कर। तो माहिरा यहाँ पर बीच में ही बोल पड़ती है कि बस यार, जब बाहर लड़की को इतना बुरा लग रहा है और हम यहाँ पर साथ हैं गेम में, तो तू उसे क्लियर कर, क्योंकि मैं नहीं चाहती ना यार फिर इस तरह से बीच में आना। मतलब हद है यार, ये लड़का पारस इस तरह से धोखा देगा बाहर अपनी गर्लफ्रेंड जो उसकी बैठी है उसका इंतज़ार कर रही है, यहाँ पर धोखे दे रहा है, तो वो कुछ रिएक्ट भी ना करे, वो हर्ट भी ना हो, उल्टा ये लोग उसे ब्लेम कर रहे हैं कि वो गलत सोच रही है। भाई तुम गलत कर रहे हो इसलिए गलत दिख रहे हो, इसलिए वो लड़की बाहर बैठ के तुम्हारे लिए गलत सोच रही है। यहाँ पर वो लड़की गलत नहीं है, आकांक्षा बिल्कुल भी गलत नहीं, वो यहाँ पर बिल्कुल सही थी। गलत यहाँ पर पारस माहिरा दिख रहे हैं क्योंकि वो गलत चीज़ें कर रहे हैं, क्योंकि ये लोग एक दूसरे के साथ जो रिलेशन है उसे दोस्ती का नाम दे रहे हैं और कर कुछ अलग रहे हैं। जैसे Shehnaaz और Sidharth, उनने कभी अपने मतलब उनने जो उनके बीच में जो इमोशनल अटैचमेंट था उन्होंने उसे उसका नाम दिया, प्यार नहीं बोला, लेकिन उसे एक कहा कि एक अलग वाली फीलिंग है, उन्होंने नाम दिया इस चीज़ को। लेकिन इन्होंने दोस्ती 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 करके पूरी अलग वाली फीलिंग के मज़े लिए हैं। तो भाई अगर कोई चीज़ है तो उसे मानो। सलमान सर भी यही कहना चाहते थे, लेकिन कैसे मानता ना, बाहर वो लड़की को तो ये क्लियर करके आया ही नहीं, बाहर अलग चीज़ें चल रही है और घर में अलग चीज़ें शुरुआत कर रही है। और माहिरा कैसी लड़की है यार, इतना सब जान कर भी उसने पारस से कुछ सवाल नहीं किए। अरे लड़ाई झगड़ा ना करती, कम से कम उस बारे में बात तो करती, लेकिन उसने नहीं किया। क्यों नहीं किया? कुछ क्लियर भी नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि ये लोग गेम में है भाई, और जो भी इनका रिश्ता है गेम के लिए ही है। पारस को भी एक लड़की का साथ चाहिए था गेम के लिए, और इस लड़की को मतलब माहिरा को एक लड़के का कंधा चाहिए था गेम में आगे बढ़ने के लिए। और ये दोनों गेम में ही एक दूसरे का इस्तेमाल करते रहे। गेम की वजह से ही इनका रिश्ता बना, गेम की वजह से ही इन्होंने सब अपनी चीज़ें की, रिश्ता निभाया। और बाहर आके भी उन्हें पता था कि यार हम दोनों एक एज अ कपल बाहर आएंगे तो हमें काम वाम भी अच्छा मिलेगा। तो ये सब सोची समझी एक साजिश थी पारस की, जिसमें माहिरा भी शामिल थी, इसलिए उसने कोई भी सवाल यहाँ पर नहीं खड़ा किया। उल्टा आकांक्षा को गलत बताया, बाहर बैठी आकांक्षा गलत है और ये दोनों जो घर में यहाँ पर कर रहे हैं वो सही है। यहाँ पर पारस कहता है फिर बीच में कि मतलब मैं गेम भी क्या अपने हिसाब से नहीं खेलूँगा, गेम क्या मैं उसके हिसाब से खेलूँगा। तो यहाँ पर सही बात ज़बां पर आ ही गई। पारस के ज़बां पर यह बात आ चुकी है कि वो जो भी कर रहा है गेम के लिए कर रहा है। अब Shehnaaz और Sidharth का रिश्ता गेम के लिए है ही नहीं, इसलिए वो दोनों एक दूसरे से सवाल भी करते हैं, एक दूसरे से झगड़ते भी हैं और एक दूसरे को मना भी लेते हैं, क्योंकि गेम के लिए उनका रिश्ता नहीं है, वो इमोशनली अटैच्ड है एक दूसरे से, एक अलग वाली फीलिंग उनके दिल में है एक दूसरे के लिए, और वो लोग ये चीज़ को मानते हैं। इसलिए वो गेम में भले ही साथ एक दूसरे के हों या ना हो, लेकिन इमोशनली जब भी सपोर्ट की बात होती है तो Sidharth Shehnaaz को, Shehnaaz Sidharth को हमेशा सपोर्ट करता हुआ नज़र आता है। तो ये फ़र्क है इन दोनों के रिश्ते में, बहुत फ़र्क है। इसलिए Shehnaaz लड़ भी पड़ती है Sidharth से, मना भी लेती है, लेकिन माहिरा कभी भी पारस से नहीं लड़ेगी क्योंकि उसे गेम में पारस की ज़रूरत है। ये फ़र्क है और ये सबको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब यहाँ पर जो वीकेंड के वार पर जो भी चीज़ें हुई, हमारी Shehnaaz भी बैठी है, विशाल, आसिम, ये लोग बैठकर उस उन बातों को डिस्कस कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर Shehnaaz बोलती है माहिरा के बारे में कि वो सरवाइव ही नहीं कर सकती पारस के बिना। याद है जब पारस सीक्रेट रूम में गया था तो कितनी ज़्यादा अकेली हो गई थी, तो ये हम सबने देखा जब पारस चला गया था सीक्रेट रूम में, तो ये बहुत ज़्यादा अकेली हो गई थी क्योंकि इससे कोई बात ही नहीं करना चाहता था। Shehnaaz भी अकेली हो गई थी, लेकिन उसके पास सब बात करने आते थे। उसका ऑरा ऐसा है, उसकी वाइब्स ऐसी है, सब उससे बात करना चाहते थे, चाहे रश्मि हो, आसिम हो, विशाल हो, सब उससे आ आके बात करने की कोशिश करते थे। बट इसका मूड ऑफ रहता था, वो बात अलग है, वो किसी से बात नहीं करना चाहती थी। और यहाँ उल्टा हो रहा था, माहिरा से कोई बात नहीं करना चाहता था, बट वो कंधा ढूंढ रही थी। वो विशाल के पास भी जाना चाहती थी, वो आसिम के पास भी जाना चाहती थी। विशाल की बनी बनाई जोड़ी जो मधुरिमा से थी उसे तोड़कर उनके बीच में भी घुसना चाह रही थी, क्योंकि उसे गेम में बढ़ने के लिए कंधा चाहिए था। और यहाँ पर वो चीज़ें साफ-साफ नज़र आ रही थी। और ये फ़र्क है माहिरा और, और Shehnaaz में, मतलब कोई कंपैरिजन है ही नहीं यार। कोई जलेगा तो Shehnaaz जैसी अच्छी और सच्ची लड़की से जलेगा ना, जिसके पास सच्चा रिश्ता भी है। कोई इस झूठी लड़की से, माहिरा से क्यों जलेगा? उसमें जलने वाली बात है ही क्या, उसमें जलने जैसा है ही क्या। अब हम बात करते हैं आगे, आगे अपनी स्टोरी में हम बढ़ते हैं। यहाँ पर आरती, शेफाली और आसिम में कुछ आर्ग्यूमेंट हो जाती है, वही खाने पीने वाली बातों को लेकर। तो यहाँ पर आसिम बोलता है आरती से कि यार 2 स्पून कॉफ़ी एक ही दिन में तूने क्यों यूज़ कर ली, क्यों ख़त्म कर दी भाई। अब खाने पीने के मामले में आरती कितनी ज़्यादा आ गई ये तो हम अच्छी तरह जानते हैं भाई, वो घी पी लेती है चम्मच से, कॉफ़ी तो बड़ी छोटी बात है। और यहाँ पर आरती बोलती भी है, मतलब इतना सब खाने पीने के बाद वो ये भी बोलती है कि मेरे खाने से ही सबको दिक्कत हो जाती है। और यहाँ पर ये आर्ग्यूमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और आरती यहाँ पर सोच लेती है कि आसिम की बातों को मुझे खींचना है, मुद्दा बनाना है और Sidharth का इससे झगड़ा लगवाना है, क्योंकि Sidharth के पास अभी उसे कंसोल करने के लिए कोई नहीं है। और Sidharth का झगड़ा होगा, मुद्दा बनेगा, तो उस बहती गंगा में सभी लोग हाथ धो लेंगे। तो ये दोस्त हैं और ये टीम है Sidharth की जो हमेशा ही लड़ाई लगवाने के बारे में सोचती है। अब बाहर बैठी है हमारी Shehnaaz, जो बिल्कुल अकेली बैठी है, क्योंकि वो किसी के पास नहीं जा रही बात करने। कोई उसके पास आ जाएगा तो बात कर लेगी, बाकी वो किसी के पास नहीं जा रही, वो टीम बनाने नहीं जा रही, क्योंकि उसे किसी भी टीम की ज़रूरत यहाँ पर नहीं है और ना ही वो यहाँ से वहाँ फ्लिप मारने वालों में से है। वो अकेली बैठी है यहाँ पर। अब Shehnaaz अकेली बैठी थी तो वहाँ पर माहिरा आ जाती है उससे बात करने। अब कोई आगे से बात करने आएगा तो वो बात तो करेगी ना। तो पूछती है माहिरा Shehnaaz से कि क्या हुआ, बाहर चलना। बल्कि इसको तो सब पता था कि क्या चल रहा है दोनों के बीच में, फिर भी ये पूछने आई, श्योरिटी करने आई ताकि Shehnaaz के मुंह से सुन सके कि क्या बात है। और हमारी प्यारी Shehnaaz, भोली भाली Shehnaaz, जिसे शब्दों के साथ खेलना नहीं आता, इमोशंस के साथ खेलना नहीं आता, वो जैसी है वैसी ही रहती है, जिसके दिल में जो होता है वो बोल देती है। यहाँ पे Shehnaaz बता देती है सारी बात। वो कहती है कि यार पता नहीं क्या हो गया Sidharth को, मुझसे बात ही नहीं कर रहा है, मैं उसे मना भी रही हूँ, मान भी नहीं रहा, और उसे अचानक से पता नहीं क्या हो गया, बता भी नहीं रहा है। अब मायरा जो यहाँ पर करने आई थी वो कर चुकी थी, उसे कंफर्म करना था, वो कंफर्म कर चुकी थी कि हाँ Sidnaaz की लड़ाई हो चुकी है। अब इसके बाद जो वो करेगी ना वो भी देखने वाली बात होगी। अब क्या होता है ना, आरती मुद्दा बनाना चाह ही रही थी, वो रश्मि और आसिम की बात को लेकर मुद्दा उठाती है। वो कहती है कि रश्मि की पूंछ है आसिम, रश्मि की तरफ बोलता है, मतलब इस तरीके का मुद्दा उठा रही थी। वो जानती थी फिर आसिम भी बोलेगा, फिर Sidharth की भी बीच में लड़ाई होगी, मतलब वो लड़ाई लगवाने की कोशिश यहाँ पर कर रही थी। और जब आरती ये सब करती है तो Shehnaaz उसे टोकती भी है कि यार मत उठा मुद्दा, ये बेकार का मुद्दा बनेगा, लड़ाई होगी, क्योंकि Shehnaaz समझ चुकी थी कि आरती क्या करना चाह रही है, लेकिन आरती को तो ये चीज़ें करनी ही थी। आरती और सभी लोग ये लोग ये चीज़ें उठाते हैं, मुद्दा उठाते हैं और आता है Sidharth और वो भी इस लड़ाई में शामिल हो जाता है। अब यहाँ पर सबको पता था कि Sidharth का गुस्सा बहुत ज़्यादा है और उसे कंसोल करने अभी Shehnaaz नहीं आएगी, इस लड़ाई को रोकने Shehnaaz नहीं आएगी, तो ये मुद्दा और ये लड़ाई नेक्स्ट लेवल पर जा सकती है। और यही सब लोग चाहते थे कि Sidharth का गुस्सा नेक्स्ट लेवल पर चला जाए। अब यहाँ पर माहिरा क्या करती है कि Sidharth का माइक जो बाहर रह जाता है उसे दौड़ कर लाती है और खुद माइक Sidharth को पहनाती है। कितने अच्छे और कितने सच्चे दोस्त हैं ये Sidharth के, और कितनी अच्छी टीम है ये Sidharth की, जो चाहती है कि कुछ गलत हो और बिग बॉस कुछ गलत होने पर कुछ गलत सज़ा दे दे। तो ये कैसी टीम है यार, ये बिल्कुल भी वो टीम नहीं है जो शायद Sidharth समझ बैठा था, या Sidharth भी इस टीम की असलियत बहुत अच्छी तरीके से जानता था, लेकिन Sidharth इतना ज़्यादा इमोशनली हर्ट था, पेन में था कि वो मुद्दा बनता है, झगड़ा यहाँ पर होता है और बहुत ज़बरदस्त झगड़ा होता है। और अब नेक्स्ट होने वाला है एक टास्क जिसकी सब लोग स्ट्रेटजी वगैरह बनाते हैं, कुछ लोग रेडी होने के लिए चले जाते हैं। तो यहाँ पर Sidharth अपने बेड पर लेट जाता है और Shehnaaz यहाँ पर नहीं होती, वो बाहर होती है, वो अकेली बैठी होती है, वो यहाँ पर नहीं आती क्योंकि ना तो उसे किसी टीम से मतलब है, ना किसी टास्क की स्ट्रेटजी से मतलब है। तो यहाँ पर Sidharth जब अपने बेड पर अकेले होता है तो वहाँ पर आरती आकर Sidharth के पास लेट जाती है। तो यहाँ पर क्या आरती ने सलमान सर की बात को कुछ ज़्यादा ही सीरियस ले लिया था, जो एडिटेड पिक्चर वगैरह Sidharth और Shehnaaz की आरती की दिखाई गई थी, क्या उसे बहुत ज़्यादा सीरियसली ले लिया था और उसे लगा था कि अब मैं Shehnaaz की जगह ले लूँगी। तो यहाँ पर Sidharth के पास Shehnaaz की जगह पर आकर आरती लेट जाती है, जो बात बहुत गलत थी क्योंकि उसे पता था Sidharth और Shehnaaz का झगड़ा हो रखा है। तो ये कैसी दोस्त है जो उस झगड़े का फ़ायदा उठाने आ चुकी है। हमेशा ही ऐसे करती है, चाहती तो इन दोनों को स्पेस देती है यार कि शायद Shehnaaz आ जाए और इन दोनों का पैचअप हो जाए, लेकिन वो ऐसा नहीं करती। वो इनके बीच में घुसती है और Shehnaaz की जगह लेने की कोशिश यहाँ पर वो करती है। और Sidharth को भी ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई थी। अब Sidharth तो यहाँ पर सोने का नाटक कर रहा है, ऑब्वियसली उसे नींद नहीं आई है, वो सोने का नाटक कर रहा है और उसने आरती से ना तो कोई बात की और खैर टच वच करना तो बहुत दूर की बात है, कोई बात भी नहीं की। यहाँ पर सबकी अपनी ही बातें चल रही थी। पारस माहिरा अपने अलग लेटे हुए थे और Sidharth चुपचाप लेटा हुआ था। लेकिन जैसे ही आरती उठी, Sidharth ने अपनी आंखें खोली और जो Shehnaaz का पिलो है उसे अपने दिल से लगाकर लेट गया, उसे हक कर कर लेट गया। मतलब Shehnaaz को कितना ज़्यादा याद कर रहा है Sidharth, कितना ज़्यादा मिस कर रहा है Sidharth, इस तरीके के एक्शन से पता चल रहा है। और Sidharth और Shehnaaz के बीच में चाहे कितना भी झगड़ा हो जाए, Shehnaaz की जगह कभी कोई ले ही नहीं सकता, ना तो Sidharth के पास उसके बेड पर और ना ही Sidharth के दिल में। ये चीज़ें भी सबको बहुत अच्छी तरीके से पता चल चुकी है। तो गाइज़ ये वीडियो आपको कैसी लगी comment करके मुझे ज़रूर बताइएगा और मेरी डिकोडिंग और मेरी मेहनत अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएंगी जल्द से जल्द। और गाइज़ स्क्रीन पर आ रही वीडियोस को एंजॉय कीजिएगा। Thanks for watching guys.